नमस्कार, आप देख रहे हैं SITYOG NEWS और मैं हूं आपके साथ चितरंजन कुमार। अभी औरंगाबाद के सितयोग इंजीनियरिंग कॉलेज में जमुई की विधायक श्रेयश्री आई हुई थी और यहाँ छात्र छात्राओं को काफ़ी इन्होंने मोटिवेट किया। औरंगाबाद आकर के मैम कैसा लगा?
देखिए, औरंगाबाद की जो पावन धरती है, इसमें यहाँ पर हमारा बहुत ही पुराना लगाव है, जुड़ाव है और बार-बार यहाँ के लोग इतना प्यार और स्नेह बरसाते हैं कि मैं बार-बार औरंगाबाद आती रहती हूँ। ये मेरा पहला कार्यक्रम है जो सितयोग इंस्टीट्यूट में किया है। मैं निश्चित रूप से राजेश सर को बहुत-बहुत धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाकर सम्मान और आदर दिया। निश्चित रूप से मैं यहाँ भी हर बार आना पसंद करूँगी। मेरा एक छोटा सा सुझाव भी है कि क्योंकि हम खेल के क्षेत्र से आते हैं, खेल जगत से हमारा नाता है, तो यहाँ पर भी निशानेबाजी का एक छोटा रेंज होना चाहिए, जिससे कि यहाँ के छात्राओं को भी निशानेबाजी में खेलने का और देश में आगे बढ़ने का मौका मिले।
आप एक खिलाड़ी हैं, औरंगाबाद के लोगों को और युवा वर्गों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि लाइफ में किसी भी फील्ड में आगे बढ़ने के लिए hard work is the only way to success. हम बार बार फेल करते रहे हैं, लेकिन हर एक फेलियर को एक सीख की तरह, एक लर्निंग स्टेप की तरह हमें लेना चाहिए और उस सीख से हमें आगे बढ़ना चाहिए। सो, कहते हैं ना, you fail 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 until you succeed.
यही कारण रहा होगा कि आप खेल के क्षेत्र में भी आगे बढ़ी और जब राजनीति में कदम रखी तो उसमें भी सफलता प्राप्त किया।
निश्चित रूप से देखिए, दोनों ही थोड़े अलग-अलग फील्ड है, लेकिन दोनों ही अपने एक कहते हैं तो एक इंडिविजुअल लेवल पे खेलना पड़ता है। और जो मुझे सीख खेल से मिली वो यह थी कि हारने के बाद भी मनोबल कभी नीचे नहीं होना चाहिए, मनोबल कभी टूटना नहीं चाहिए, ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहिए और जो लक्ष्य आपने लिया है या लक्ष्य आपने अपने लिए रखा है उस पर हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। उस लक्ष्य प्राप्ति को दृढ़ निश्चय के साथ संकल्पित होकर उसके लिए प्रयास करना चाहिए। तो राजनीति में भी जब आए तो एक सेवा भाव से आए और सेवा भाव ही और विकास ही हमारा एक लक्ष्य है। तो जब तक हमारी जमुई की जनता, बिहार की जनता साथ देती रहेगी, आशीर्वाद देती रहेगी, मुझे लगता है कि मैं आगे बढ़ती रहूँगी।
औरंगाबाद में मैम आई अभी और लोकसभा का चुनाव चल रहा है, आ, क्या माहौल आप भाप करके जा रही हैं?
देखिए, सिर्फ औरंगाबाद ही नहीं बल्कि पूरे बिहार की मैं बात करती हूँ कि पूरे तरीके से बिहार भाजपा के साथ है और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के साथ है। हम लोग अब की बार 400 पार का नारा लेकर चले हैं, लेकिन बिहार की 40 में से 40 सीट एनडीए गठबंधन जीतेगी और केंद्र में जाके नरेंद्र मोदी जी का हाथ मजबूत करेगी, क्योंकि उनके हाथ मजबूत होने से पिछले 10 साल में हम लोगों ने देखा है कि जो कार्य हुए हैं, जो हम जन जनहित की योजनाएं लाए हैं, वो जनता को कितना लाभ मिला है। जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के साथ है और भारत को पूरे विश्व स्तर पर किस तरह का बल मिला है कि सशक्त रूप में भारत उभर के निकला है, वो निश्चित रूप से सबके सामने है। मुझे इसके बारे में ज़्यादा चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मुझे लगता है कि तीसरी बार भी ये जनता का मन है, ये जनता का दिल है कि आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठाना है।
धन्यवाद मैडम।